नमस्कार फ्रेंड्स, लगभग आज से तीन दिन के बाद 22 जुलाई से लेकर के 13 अगस्त के मध्य में मंगल की वजह से जो कुछ परेशानियाँ अभी चल रही थी वो पूर्ण रूप से खत्म हो जाएँगी। ये काफ़ी लंबा अच्छा समय आपके लिए मिल जाएगा आपको कि जैसे ही मंगल का ये जो नक्षत्र परिवर्तन होना है, अभी मघा नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं और मघा नक्षत्र से जैसे ही ये पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में आएँगे, जो कि शुक्र का नक्षत्र होता है, तो सभी कुछ दुख, दरिद्र, हिंसक घटनाएँ, उपद्रव, प्राकृतिक आपदा और जिस तरह की राजनीतिक उठापटक हो रही है, संबंधों में विच्छेद हो रहा है, रिलेशनशिप्स खराब हो रहे हैं, ये सभी कुछ सुधरने वाला है। कारण मैंने आपको बता दिया, मंगल अपना नक्षत्र परिवर्तन करने वाले और वर्तमान में मंगल ग्रह खास तौर पर और भी ज़्यादा एक तरह से नीचता लिए हुए है, क्योंकि ये नीच नवांश में गोचर कर रहे हैं। और वही मघा नक्षत्र जो होता है वो केतु का नक्षत्र होता है और ज्योतिष शास्त्र में कुजवत केतु कहा जाता है। तो केतु मंगल की तरह ही प्रभाव देता है। तो इस समय दो दो मंगल की फुल पावर जो थी मंगल के पास थी और ये पावर जो थी मंगल के पास विध्वंसक पावर थी। आप देख ही रहे होंगे प्रकृति में किस तरह से जो है वो उठापटक चल रही थी। संबंधों में आपने देखा होगा काफ़ी ज़्यादा विच्छेद चल रहे होंगे, मिसअंडरस्टैंडिंग वहाँ चल रही होगी, कोई काम बन नहीं रहे होंगे, पैसा कहीं लगाया होगा, पैसा फंस गया होगा, कुल मिलाकर के हर चीज़ में जो है वो कमी होती हुई नजर आ रही होगी। परंतु अब शुक्र के नक्षत्र में आने पर यहाँ पर बहुत खूबसूरत आकर्षण योग बनने वाला है। शुक्र और मंगल का आकर्षण, संबंधों में मधुरता, संबंधों की ओर खिंचाव, प्रेम रस का जो है वो प्रादुर्भाव इस समय होता हुआ नजर आएगा। और विभिन्न राशियों को ये अलग-अलग स्तर पर होगा। जब हम इसको डिस्कस करेंगे बारह राशि और बारह लगन, तो इसमें आपको बहुत कुछ सीखने के मिलेगा। तो इसलिए वीडियो को कृपया अंत तक देखें और आ, कुछ चीज़ें हैं जो शायद आपके जीवन में उसके द्वारा आपको घटित होती हुई महसूस होगी। वीडियो को आरंभ करूं, आपसे वही रिक्वेस्ट है, जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, एक बेल आइकन उसे प्रेस कर दें और हो सके तो वीडियो को शेयर कर दें। मुड़ते हैं विषय की ओर। तो जी हाँ, 22 जुलाई से लेकर के 13 अगस्त का जो ये समय है ये मंगल का शुभ प्रभाव देने का समय है। शुक्र के नक्षत्र में गए हैं, सिंह राशि में ही गोचर कर रहे हैं। तो अगर हम आज 12 राशि या लगन पर इसकी चर्चा करें तो उस क्रम में सबसे पहले जो है आपका मेष राशि और मेष लगन आएगा। चाहे आपकी राशि है चाहे लगन है, आप इसको किसी भी तरह से समझ सकते हैं। तो मैं कुछ मुख्य बिंदुओं पर जो है वो प्रकाश डालूंगा, जो जो इस समय जो है वो मंगल के इस नक्षत्र गोचर से आपको प्रभाव मिलेगा। तो मेष राशि के वालों की बात करूँ तो इससे पहले जो आपका स्वास्थ्य खराब चल रहा होगा, अवश्य आपके स्वास्थ्य में हानि चल रही होगी, क्योंकि नीच नवांश में गोचर कर रहे पंचम भाव, पेट खराब होगा, पेट संबंधी शिकायतें रही होगी, संतान की तरफ से परेशानी आपको चल रही होगी। तो इस समय तो आप ये समझ लीजिए ये अब आपका पैसा कमाने का समय है, क्योंकि आपका जो दूसरा भाव है शुक्र के नक्षत्र में गया है, तो शुक्र के द्वारा जो भी कुछ कुछ अच्छा मिल सकता है वो मंगल आपको यहाँ दिलाएंगे। तो पैसा कमाने का ये वाला जो समय होगा खास तौर पर आपके लिए होने वाला है। उसी के साथ साथ जो विवाहित हैं तो शादी, और शादी भी आपका प्रेम विवाह होने के पूर्ण रूप से चांसेस बन रहे हैं। मेष राशि और मेष लगन दंपत्ति हैं तो आपस में जो है उनके संबंधों में मधुरता, प्रेम प्यार, इस तरह की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। तो कुल मिलाकर आप धन कमाएंगे। वृषभ राशि वालों की बात करूं तो वृषभ राशि वालों के लिए जो ये स्थिति बनने वाली है वो कह सकता हूं कि आपकी कोई नौकरी लग सकती है, कोई रोजगार लग सकता है इन दिनों, कोई नया बिजनेस आप कर सकते हैं। उसके अलावा जिनका रोज डेली रूटीन का जो डेली चीज़ें बेचते हैं, जो सामान का काम है, उनको भी बदलाव की स्थितियां बनने वाली हैं। घर में सुख सुविधाओं का माहौल बनेगा, अच्छा वातावरण घर में रहने वाला है। जो आपका सुख का स्थान होता है वो सुख का स्थान जो है वो अभी एक्टिवेट होने वाला है। आपका मान सम्मान इस समय कहीं ना कहीं बढ़ेगा, कोई प्रमोशन, इंक्रीमेंट या कोई रुतबा ओहदा आपको इस समय मिल सकता है। मिथुन राशि वालों की बात करूं तो मिथुन राशि वालों के लिए जो ये समय दिखाई दे रहा है, इस समय में आपको संतान की तरफ से कोई ना कोई विशेष खुशी प्राप्त होने वाली है। विदेशों से कोई ना कोई खुशी आपको मिल सकती है, कोई जानने वाला है तो उसकी तरफ से मदद मिलेगी, और जो लोग विदेश में हैं उनको भी स्थितियां जो है वो अच्छी होने वाली है और उनका संबंध अपने बच्चों से कहीं ना कहीं होने वाला है। अच्छी स्थिति है। आपकी जो कला है, कौशल है और जो आपकी इंटेलिजेंस है उसका पूर्ण रूप से इस में आप लाभ कमाते हुए नजर आएंगे। यात्राओं का भी आपके लिए योग बन रहा है, तो इस दौरान आप यात्रा करेंगे और अच्छा आपका समय बीतने वाला है। उसके बाद मैं बात करूंगा कर्क लगन वालों की। तो कर्क लगन वालों के लिए जो शुक्र की स्थिति बन रही है वो आपको जो है वो खास तौर पर खास तौर पर ज़मीन से संबंधित जो लोग काम करते हैं, क्योंकि मंगल को भूमिपुत्र कहा जाता है, तो कर्क लगन या कर्क राशि वालों के लिए मंगल आप जानते हैं कि बहुत योग कारक प्लैनेट होता है, तो इसलिए इस समय में आपको ज़मीन से पूर्ण रूप से लाभ दिलाएगा, विदेशों से कोई ना कोई लाभ दिलाएगा। फॉरेन से रिलेटेड अगर आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम है तो मंगल उसमें आपकी पूर्ण रूप से मदद करेगा। तो ये समय जो है वो आपको मुनाफा कमाने का समय चल रहा है, और घर अगर जो बाहर हैं तो वो घर वापसी का उनका समय बन रहा है। तो कर्क राशि और कर्क लगन वालों के लिए शुभ समाचार जो है वो मंगल का ये नक्षत्र परिवर्तन लेकर के आएगा, खुशियाँ आपको मिलने वाली हैं।
सिंह राशि और सिंह लगन वालों की बात करूं तो सिंह राशि और सिंह लगन वालों के लिए जो ये नक्षत्र परिवर्तन हो रहा है वो एक तरह से आपके रोजगार के लिए, कोई काम धंधा जहाँ आप करते हैं उसमें बरकत लेकर के आएगा या उसमें तरक्की या बढ़ोतरी लेकर के आएगा। यात्राओं का योग बन रहा है आपके लिए भी, ट्रांसफ़र का योग बन रहा है, स्थानांतरण के योग जो है वो सिंह राशि और सिंह लगन वालों के लिए बनते हुए नजर आ रहे हैं। और ये जो समय होगा इस समय आपकी भी कहीं ना कहीं बॉस के साथ या आपके कार्य क्षेत्र में जो है वो मान सम्मान बढ़ता हुआ नजर आएगा। कन्या राशि और कन्या लगन वालों के लिए बात करूं तो ये आपके लिए धन कमाने का समय है, पैसा कमाने का बहुत उत्तम इस समय समय आपके लिए बन रहा है। भाग्य का साथ भी मिलेगा, पैसा खर्च भी होगा, पैसा आएगा, पैसा खर्च भी होगा, भाग्य का साथ भी होगा, पिता का सहयोग भी मिलेगा इस समय। तो कुल मिलाकर के कन्या राशि वालों के लिए भी धन कमाने की स्थितियां बनती हुई नजर आ रही हैं। तुला राशि और तुला लगन वालों की बात करें तो थोड़ा सा आपको अपने स्वास्थ्य पे ध्यान देना होगा, क्योंकि अष्टम भाव में जो है उसकी एक्टिवेशन हो रही है। तो तुला राशि और तुला लगन वाले अपने स्वास्थ्य पर खास तौर पर ध्यान दें। और वहीं इस महीने जो है या जब तक ये गोचर यहाँ हो रहा है आपको मुनाफा कमाने का समय चल रहा है। गुप्त तरीके से, दो नंबर के तरीके से, टैक्स सेविंग से, किसी और के पैसे से, एलआईसी के पैसे से, तो इस तरह से धन कमाने की स्थितियां जो है वो तुला लगन और तुला राशि वालों के लिए बनती हुई नजर आ रही है। थोड़ा सा स्वास्थ्य में गिरावट हो सकती है, एंग्जाइटी या मानसिक विक्षोभ, तनाव देखने को मिलेगा, परंतु अगर पैसों की बात करूं तो पैसे आपको ये प्रचुर मात्रा में दिलाता हुआ नजर आएगा। वृश्चिक लगन और वृश्चिक राशि वालों की बात करें तो आपके लिए कोई नई पार्टनरशिप इस समय बनती हुई नजर आएगी। किसी के साथ आपके संबंध जो है वो मधुरता में परिवर्तित होते हुए नजर आएंगे और पार्टनरशिप आपको लाभ देकर के जाएगी। दाम्पत्य सुख के लिए भी बहुत अच्छा है। कार्य व्यवसाय, कार्य क्षेत्र में, प्रोफेशन में ये जो नक्षत्र परिवर्तन है मंगल का, आपको कुछ न कुछ नया दे करके जाएगा और बहुत अच्छा दे करके जाएगा। धनु राशि और धनु लगन वालों की बात करूं तो आपके लिए तो इस समय जो है नया रोजगार लग रहा है, नया काम धंधा या नया प्रोफेशन आप करेंगे। कोई काम जो पहले ले रखा है उसको छोड़ करके आप नई जॉब की ओर जाते हुए नजर आ रहे हैं। लाभ की स्थिति आपके लिए भी बनी हुई है, परंतु आपको भी थोड़ा अपने स्वास्थ्य संबंधी जो है वो सावधानियां बरतनी होगी इस महीने। भाग्य भी आपका साथ देगा, पूर्ण रूप से धर्म आपके साथ पूर्ण रूप से चल रहा है। जो कुछ भी शुभ कार्य आपने पहले किए होंगे उनको, उनका फल प्राप्त करने का समय आप कह सकते हैं कि ये हो रहा है। और धनु राशि और धनु लगन वाले इस समय कोई उच्च अध्ययन पे जाना चाहते हैं या ये खुद ही स्वयं ग्रह आपको प्रेरित करेगा उच्च अध्ययन के लिए या विदेश जाने के लिए, तो इस तरह की स्थितियां आपके लिए बनती हुई नजर आएंगी। मकर राशि और मकर लगन वालों की बात करें तो आपके लिए भी जो है वो संतान का सुख मिल सकता है। लॉटरी, शेयर मार्केट या इस तरह का पैसा जो आमोद प्रमोद से, एंटरटेनमेंट से, मनोरंजन से प्राप्त होता है, वो सब कुछ प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। कार्य व्यवसाय प्रोफेशन के लिए आपके लिए भी बहुत अच्छा समय है और वहीं आपके लिए भी कोई गुप्त धन प्राप्ति हो जाए, गुप्त मित्रता हो जाए, गूढ़तम विषयों में पारंगत, पारंगतता हासिल आप करते हुए नजर आएंगे। रिसर्च का कोई काम है, मेटाफिजिकल साइंसेज है जो जिसमें जो है वो व्यक्ति को बहुत प्रयास करना पड़ता है, गहराई में उतरना पड़ता है। इस तरह के जितने भी विषय हैं उन विषयों पे आपकी जो है वो मास्टरी या पारंगतता होने वाली है। कुंभ राशि और कुंभ लगन वालों की बात करूं तो आपके लिए भी जो ये मंगल का नक्षत्र परिवर्तन है सुखों को बढ़ाने वाला है। सुख सुविधाएं आपको मिलेंगी, पार्टनरशिप आपकी बनती हुई नजर आ रही है, किसी से मित्रता आपकी होती हुई नजर आ रही है, किसी धार्मिक स्थल पर धर्म जहां पर धर्म का अनुयाय, अ, अनु-, अनुचरण होता है उस स्थान पे कहीं ना कहीं आपकी किसी व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है इस समय। कुंभ राशि और कुंभ लगन वाले अविवाहित हैं तो विवाह की संभावनाएं भी ये नक्षत्र परिवर्तन आपके लिए लेकर के आएगा। उसके बाद मीन राशि और मीन लगन वालों के लिए मैं बात करूंगा तो आपके लिए तो ये समय जो है यात्राओं का दिखाई दे रहा है। परिश्रम, पराक्रम, मेहनत, पुरुषार्थ करने का ये समय आपके लिए इस समय चल रहा है। चीज़ों के लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा, स्वयं चल करके चीज़ें आपके पास नहीं आएंगी, आपको प्रयास करना पड़ेगा। तो ये जो नक्षत्र परिवर्तन है, आप कह सकते हैं कि ये जो आगे आने वाला समय है उसके लिए जो आप इस समय अपनी भूमिका को निभाएंगे या इस समय जो बीज आप धरती पर बोएंगे उसकी फसल फिर जो है वो आगे आप काटते हुए नजर आएंगे। तो मीन राशि और मीन लगन वालों के लिए समय जो है वो परिश्रम और प्रयास करने का है। उसके बाद की जो इसकी हार्वेस्टिंग है या जो इसकी उपज है वो आप उसके बाद प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। तो अच्छा है, आपके लिए भी प्रयास कीजिए। तो ये था मंगल का नक्षत्र परिवर्तन। पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र शुक्र के नक्षत्र में इसका गोचर हुआ है। 22 जुलाई से लेकर के ये स्थितियां बननी है 13 अगस्त तक। तो इस समय आपके लिए बहुत उत्तम बना है। उस पर एक छोटा सा वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.